नमस्कार दोस्तों, हमारे BsSharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का, भक्तों का स्वागत है। इस कथा के श्रवण करने मात्र से सभी पापों से मुक्ति मिलती है। बोलो Kartik mahatmya की जय। श्री सूत जी महाराज कहने लगे कि हे ऋषियों, आज द्वादशी के दिन ध्वजारोपण की कथा है। इस कथा को सुनने से भगवान विष्णु में प्रेम बढ़ता है। ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, शूद्र हो, सभी को संसार सागर के दुखों से छुड़ाने वाली ये कथा है। कार्तिक के महीने में शुक्ल पक्ष द्वादशी को जो भगवान विष्णु के मंदिर में ध्वजा बांधता है, वह पुरुष ब्रह्मादिक देवताओं से पूजनीय हो जाता है। जो कोई हजार बार सोना कुटुंबी ब्राह्मण को देता है, उसका फल ध्वजारोपण के आगे ध्वजा झंडा बांधने के बराबर कुछ भी नहीं है। गंगा जी का स्नान, तुलसी का पूजन, महादेव जी के लिंग का पूजन और ध्वजा बांधने का फल बराबर प्राप्त होता है। कार्तिक शुक्ल पक्ष द्वादशी को शुद्ध होकर के स्नान करने के बाद में, नित्य कर्म करने के बाद में भगवान विष्णु का पूजन करें। दो स्तंभ बनाए, धाता विधाता कहकर के उनकी पूजा करें। हल्दी, अक्षत, चंदन, सफेद मालाओं से भगवान का पूजन करें। तीन हाथ जमीन लिपे, उसमें अग्नि स्थापित करें। घी और खीर से एक साथ आहुति दे। फिर उसके बाद में जो है विष्णु भगवान का जो स्तोत्र का पाठ करे। ध्वजा को भगवान विष्णु जी के मंदिर में ले जाकर के बांधना चाहिए। स्तंभ युक्त ध्वजा विष्णु भगवान के द्वार में या भगवान विष्णु के मंदिर की चोटी पर बांधे। चंदन, पुष्प, अक्षत, धूप, दीप अनेक प्रकार के नैवेद्य से विष्णु भगवान का पूजन करें। उसके बाद में जो है प्रार्थना करें कि हे कमल नेत्र, तुम्हें नमस्कार है। तुम संसार को उत्पन्न, पालन और संहार करने वाले हो, ऐसे तुम्हें नमस्कार है। तुम्हारे मुख से ब्राह्मण, भुजा से क्षत्रिय, जंगा से बनिया और पैरों से शूद्र उत्पन्न हुए हैं। माया के संग जिनको पुरुष कहते हैं, आपको मायापति कहा जाता है। स्वभाव से निर्मल हैं, शुद्ध निरंजन हैं, भक्त वत्सल हैं, जनार्दन हैं, निर्गुण हैं, तुम्हें बारंबार नमस्कार है। हे प्रभु, हृदय में आप हो, माया से मोहित लोगों को दूर से आप दिखाई नहीं पड़ते हो। हे चेतन स्वरूप विष्णु जी, प्रसन्न हो जाओ। स्तोत्रों से इस प्रकार से भगवान विष्णु का पाठ करें। इसके बाद में जो है भगवान विष्णु को अर्पित होकर के प्राणी पाप करना छोड़ दे तो मुक्ति उसके हाथों में रहती है। सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषियों, पुत्र, मित्र, स्त्री आदि के साथ में मौन होकर के भगवान विष्णु की भक्ति में लग करके व्रत का पारायण करे।
जो कोई उत्तम ध्वजारोपण करता है, जितनी बार वो ध्वजा झंडा हिलता है, उतने जन्मों के पाप प्राणी के नष्ट हो जाते हैं। जितनी बार ध्वजा जो है मंदिर के शिखर पर लगी हुई हिलेगी हवा से, उतने जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और सभी मनोकामना पूरी होती है। विष्णु जी के मंदिर में ध्वजा बांधने से माँ पापों का नाश होता है। विष्णु जी के मंदिर में जितने दिनों तक ध्वजा रहती है, उतने युगों तक प्राणी को मुक्ति प्राप्त होती है। विष्णु जी के मंदिर में बनी ध्वजा को देख करके धर्मात्मा को आनंद होता है और माँ पापों से छूट जाते हैं। नारद जी से कहा हुआ एक इतिहास है, उसे भी आप ध्यान लगा करके श्रवण करें। पूर्व समय में सतयुग में चंद्रवंश में सुमति नाम का एक राजा था। सर्वलक्षण युक्त सदा भगवान विष्णु की पूजा करता था। विष्णु जी के भक्तों की सेवा करने वाला अहंकार से रहित सातों दीपों का अकेला राजा था। उसकी स्त्री पतिव्रता थी, जिसका नाम सत्यवती था। दोनों स्त्री पुरुष जो है जलदान करते, बावड़ी बगीचा कुआं बनवाते। इस प्रकार सत्यवती रोज भगवान के मंदिर में नृत्य गीत गाती और परम आनंदित होती थी। राजा भी जो है द्वादशी के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में ध्वजा बांधता। इस प्रकार धर्मात्मा राजा रानी इतने धर्मात्मा थे कि देवता भी उनकी स्तुति करते थे। राजा रानी को देखने के वास्ते एक बार जो है बिंबांडक मुनि आए। मुनि का आगमन सुनकर के सुमति राजा अपनी पत्नी के साथ गया, उनका सत्कार किया, हाथ जोड़ करके उनके सामने बैठ गया। उन ऋषि ने जो आशीर्वाद दिया। संतों का आगमन जो है लोक कल्याण के लिए होता है। तेज यश धन यही है। संतों की कृपा जिस पर होती है उसे सब कुछ प्राप्त हो जाता है। राजा ने प्रणाम किया, ऋषि का पूजन किया, सत्कार किया और कहे, मुनिवर हमें क्या आज्ञा है। अत्यंत आनंदित होकर के राजा को नम्रता देख करके ऋषि ने राजा को स्पर्श करा और कहे, राजन तुमने जो कहा तुम्हारे कुल के अनुसार है, नम्रता ही तुम्हारा आभूषण है। अर्थ धर्म काम मोक्ष नम्रता से ही प्राप्त होते हैं, नम्रता से ही सब कुछ मिलता है। हे राजन, हम प्रसन्न हैं, तुम्हारा कल्याण होगा। फिर भी हम तुमसे कुछ पूछना चाहते हैं। भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए अनेक प्रकार के कर्म हैं, पूजन हैं, फिर भी तुम ध्वजा क्यों बांधते हो और तुम्हारी स्त्री भगवान के सामने नृत्य गान क्यों करती है, इसका क्या कारण है? राजा कहने लगा, भगवान आप जो पूछते हैं उसका मैं उत्तर अवश्य दूंगा। हम स्त्री पुरुष के पिछले जन्म का चित्र जो है आश्चर्यजनक है।
पूर्व जन्म में मालिनी नामक कुमार्ग में लगा रहने वाला, सभी लोगों को दुख देने वाला मैं शूद्र था, चुगली करने वाला था, धर्म का द्वेषी, देवताओं का द्रव्य लेने वाला, महापापियों के संयोग से बाक्य अवक्य सब कुछ खा जाता था, उसका विचार नहीं करता था। गौ ब्राह्मण को मारने वाला, चोर, नित्य कठोर वचन बोलने वाला, वैश्या में लगा रहने वाला था। हमारे इस प्रकार के कर्म को देख करके लोगों ने छोड़ दिया। हम वन में आए, मृग का मांस हम खाने लगे। मार्ग में जो भी प्राणी दिखता उसे लूट लेते थे। एक दिन जो है भूख प्यास से पीड़ित होकर के भगवान विष्णु के पुराने मंदिर में जाकर के मैं रुका। टूटे फूटे मंदिर को मैंने साफ शुद्ध किया और ध्वजा जन की पत्तों से उसे अच्छी तरह से सजाया, अपने रहने लायक बनाया। भोग की प्रीति से जमीन को अच्छी तरह से मैं वहां लीप करके रहता था। उसी समय व्याग की वृत्ति से अनेक प्रकार के जीवों को मार करके मैं वहां पर बीस दिन रहा। वहां पर मैं हिंसा भी करता। इसके बाद में जो है उसी जगह पर विंध्याचल पर्वत में रहने वाली निषाद की एक कन्या थी, जो कोकुलनी नाम था, जो उसके घर वालों ने निकाल लिया था, जो व्यभिचारिणी थी, इस कारण घर वालों से निकाल लिया था। वो भी जो है भूख से व्याकुल होकर के वहां घूमती हुई आ गई। उसको दुखित देख करके मुझे दया आई और जल और मांस जो है उसे खाने को दिया। वो कोकुलनी नामक दामुक निषाद की कन्या जो है वही विंध्याचल पर्वत पर रहती थी। पहले ये पति को कठोर वचन बोलती थी, चोरी करती थी। इसने पति को मार दिया था, इसलिए इसके बंधुओं ने उसे छोड़ दिया था। वो वन में हमारे पास रहने लगी। उसी मंदिर में हम दोनों रहते थे। देवालय में रात्रि को मांस खाकर मदिरा पी करके हम जो है एक डंडे में कपड़ा बांध करके दोनों नाचते थे। उसी समय हम दोनों की मृत्यु हो गई। इतने में यमराज के दूत पास में बांध कर के यमपुरी ले गए। भगवान विष्णु मधुसूदन के नित्यक्रम से प्रसन्न होकर के उसी समय देवदूत भगवान विष्णु के दूत भी आ गए, जो हजारों सूर्यों के समान थे, परम आनंदित वचन कहने वाले थे। उन्होंने देवदूतों ने यमदूतों से कहा, अरे यमदूतों, इन दोनों को छोड़ दो, ये पाप रहित हैं, दोनों विष्णु भगवान के परम प्रिय भक्त हैं। इन्होंने जो है पाप तो किए, परंतु इन्होंने जो है अंतिम समय में भगवान विष्णु के मंदिर को साफ सुथरा किया। भगवान विष्णु के मंदिर में ये नृत्य करते थे।
यमदूतों ने कहा, तुमने सत्य का ये महापापी हैं, दंड देने के वास्ते ले जा रहे हैं, परंतु इसे जो है हम किस प्रकार छोड़ें। तब भगवान विष्णु के दूत कहने लगे, बड़े आश्चर्य की बात है, धर्म की दृष्टि वाले यमराज की सभा में अधर्म प्रवेश कर रहा है। तुम ये नहीं जानते, अगर तुम ऐसा कर्म करोगे तो तुम्हें ही नरक की प्राप्ति होगी। श्रुति में कहा गया है कि जो भगवान को अंतिम समय में याद करता है उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। इन दोनों ने अंतिम समय में विष्णु भगवान के मंदिर में नृत्य किया, ध्वजारोपण किया और द्वादशी के दिन किया था, कार्तिक शुक्ल पक्ष द्वादशी को किया, इसलिए इनके सभी पाप नष्ट हो गए हैं। इनको जल्दी छोड़ो, देरी मत करो। मरण के समय भगवान का नाम सुनने से परम धाम मिलता है। भक्ति से भगवान का नाम ले तो उसका कहना ही क्या है। इसलिए प्राणी एक घड़ी, आधी घड़ी, आधी से भी आधी भगवान के मंदिर में सत्संग करता है, उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मंदिर में मंदिर की सफाई करता है, मंदिर को बनाता है और मंदिर में तुलसी वृक्षों को जल सींचता है, दीपदान करता है, कथा सुनने वाले की पूजा करता है, यमराज के पास नहीं जाता। विष्णु जी के ऐसे विष्णु दूतों के वचन सुनकर के यम के दूत हम दोनों को छोड़ करके चले गए। हम दोनों विष्णु के परम धाम को गए। विष्णु भगवान के पास में हम एक हजार युगों तक रहे। उसके बाद में एक हजार युगों तक ब्रह्मलोक में रहे। उसके बाद में पृथ्वी पर हुए। हम आज चक्रवर्ती राजा हुए। और जो ये निषाद कन्या थी वो ये मेरी पत्नी सत्यवती बनी है। ये वही कन्या है, आज ये मेरी पत्नी यहाँ पर भी बनी। हमने अनिच्छा से भगवान की ध्वजारोपण किया, नृत्य किया, जब ये फल मिला। अगर प्रेम से करेंगे तो हमारा कल्याण ही होगा। इस प्रकार राजा के वचन सुनकर के बिंबादक मुनि जो है राजा की सराहना करते हुए तपोवन में चले गए। सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषियों, पापों का नाश करने वाला ये इतिहास जो कोई प्राणी सुनता है और उसके बाद में ध्वजारोपण करता है उसे मान पुण्य की प्राप्ति होती है। आज जो है द्वादशी तिथि है, मसूर नहीं खानी है, मसूर की दाल। बोलो कार्तिक मातम की जय।